अरे मीना बात्रूम में मेरे कपड़े पड़े हैं जर धो देना और मेरे भी दो जोड़ी पड़े हैं वो भी ले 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 लेकिन चाची मैं तो कॉलेज आ रही हूँ कॉलेज कॉन सा कॉलेज अरे डिग्री तो तुने ले ली अब क्या तुझे कलेक्टर बनना है देख घर कामकाज सिखेगी तो अपने घट जाएगी तो मारा नाम रौशन करेगी दादा जी दादा जी मैं पढ़ना चाहती हूं मुझे जाने दीजी अब बाबु जी क्या कहेंगे अरे भाई तेरी चाची या तेरी दुश्मन थोड़ी न है जो तेरा बुरा चाहेंगी पहले भी त दादाजी प्लीज मेरी पढ़ाई मत रोखिये मुझे कॉलेज जाने दीजी कोई जड़ुरत नहीं है वह सही कह रही है जितना पढ़ना था उतना पढ़े लिया घर में बैठो जाओ अब कमरे में बैठे बैठे टेस हुए मत बहाना बहुत काम पढ़ा हुआ है मेरे तो वैसे ही टांगों में दर्द रहता है मेरी तब यह कुछ गड़बर लग रहे ही चलो कि यह एक सुनेंगे तो हैं सब्सक्राइब जा जाक जाके बुला सबको उनके लिए तो साक्षाथ भगवान आ गया जा नाम क्या है तुम्हारा राजू राजू नाम है मेरा इससे पहले कहां काम करते थे अमीजी किसके यहां अमीजी बच्चन जी अमीजी बच्चन उनके किस ने लगाया तुमको वो कै किसी ने लगाया निए वो श्री जी के पाश आम को चाय पीने के लिए थे मैं इससा चाय बना के पिला आना मेरे को चुप चाप नीचे लेकर बोले सौ रुपय बढ़ा के देता हूं मेरे साथ मेरे साथ मैं भी चल दिय लेकिन शीदेव किस ने लगाया तो मैं बताओ ना यार सलमान बाई ने सलमान को भी जानता है तो साइड में जाए कर रह था तो सलमान माई बोले क्या को रह रहा है तो मैं बोलने का इदर तो पचास आदमी है सौ आदमी खाना ब़लाना पड़ता है और एक रोटी चल बराबर है अब क्या है कि जमानत देने की वैसे तो ज़रूरत नहीं लेकिन अगर जमानत देना चाहो तो किसकी दोगे ने जमानत में कुछ नहीं दे सकता हूँ आप लोग को रखना काम पर तो रखिये वरना मादूरी दिख्षी जी के घर्जे मेरे को खुलना ओफर है अजैंय। मैं इसे जानती हूँ कैसे जानती ठब सुनो तुम वही हो जो सुभाज जी क्या काम करते थे कौश जी मेरे इस्ट्राल के पडूस में रहते त्यूमा बर्दन निखा थे सुभाज जी false काम क्यों छोड़ दिया वहां अभी क्या बोलना का तरी मूर्थी रिली जुई सारा गुस्सा मेरे पर निकाल दिया कोई बात हुई है चिट-चिट छोड़ी है और मुझे पताएं किचन कहा है तरी मुझे युझर दिंदा अच्छा और सब्क्रश्ब को बाकि रहे सब को और वह को हुआ रहते हैं और दुम्ह दाड़ी रहते हैं और आप7 और कूम सामने ताज़धी का और वहां पपि चाछा और कौन रहता यहां पर वो आजकल कमरे में रोती है रोती रहती है चला मैं आपनी रोएंगी उनका कमरा कहा है वो सीडियो के बगल में चले आभी बोर मत करने तो नौकरी छोड़ दूँगा अजकल आजकल आप पलंग पर अउंधे पड़े बहुत आसुआ बहार है यह दस रुपई के फोटो के लिए दस-दस करोड रुपे के आसुआ बहार है अरे मैं तो कहता हूँ कि इस बेजान तश्वीर को फेको और इस जानदार अदमी को गले लगा लो तुम्हें यह घादि क्या बोल रही तुम्हें राज तुम्हें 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 तुम्हें